ईयर 2024 की वीक 30 की बीएआरसी की टीआरपी निकल कर आ चुकी है। इस हफ्ते Star Plus के शो Udne Ki Aasha ने कमाल कर दिया है, क्योंकि इस हफ्ते इस शो ने Star Plus के लॉन्गेस्ट रनिंग शोज ये रिश्ता क्या कहलाता है और Ghum Hai Kisikey Pyaar Meiin दोनों शो को इस हफ्ते कड़ी टक्कर दिया है और दोनों से अच्छा टीआरपी के साथ ही अच्छा पोजीशन भी हासिल किया है। इस हफ्ते बीआरसी की टॉप 10 की लिस्ट में Udne Ki Aasha है नंबर थर्ड के पोजीशन पर और टीआरपी निकल कर आई है 2.1। तो फाइनली इस शो ने बीएआरसी की टॉप 3 की लिस्ट में धमाकेदार एंट्री कर लिया है। इस हफ्ते Star Plus पर नंबर 1 के पोजीशन पर है अनुपमा, रेटिंग से 2.5। सेकंड के पोजीशन पर है झनक, रेटिंग्स निकल कर आई है 2.2 और नंबर थर्ड के पोजीशन पर है Udne Ki Aasha, rating से 2.1। फोर्थ के पोजीशन पर है ये रिश्ता कहलाता है, रेटिंग से 2.1 और नंबर फिफ्थ के पोजीशन पर है Ghum Hai Kisikey Pyaar Meiin, रेटिंग से 2.1। तो इस हफ्ते Udne Ki Aasha ने कमाल कर दिया है। लास्ट फ्यू वीक से Udne Ki Aasha की कहानी फैंस को बहुत ही ज्यादा पसंद आ रही है और टीआरपी भी शो का काफी ज्यादा अच्छा निकल कर आ रही है। जिस तरह से शो की टीआरपी में हमें इंप्रूवमेंट देखने को मिला है, आने वाले वक्त में ये शो बीआरसी की टॉप 2 की लिस्ट में भी धमाकेदार एंट्री करने वाला है। ये शो हमें रात के 9 बजे देखने को मिलता है। उसी टाइम स्लॉट पर हमें जी टीवी पर देखने को मिलता है कुमकुम भाग्य और इस हफ्ते कुमकुम भाग्य की टीआरपी निकल कर आई है 1.5। कलर्स टीवी पर हमें देखने को मिलता है मंगल लक्ष्मी, उस शो का टीआरपी इस हफ्ते निकल कर आई है 1.6। तो मंगल लक्ष्मी और Udne Ki Aasha के बीच हमें कड़ी टक्कर देखने को मिला है टीआरपी के मामले में, लेकिन Udne Ki Aasha मंगल लक्ष्मी से काफी ज्यादा ऊपर चल रहा है। इस शो का अभी हमें 45 मिनट्स का एपिसोड देखने को मिला है, क्योंकि 8:30 के टाइम स्लॉट पर कोई भी शो अभी टेलीकास्ट नहीं हुआ है। Star Plus पर एक बिल्कुल नया शो शुरू होने वाला है जिसका नाम है एडवोकेट अंजलि अवस्थी। वो शो हमें 8 अगस्त से देखने को मिलेगा रात के 8:30 बजे से। उसी वजह से Udne Ki Aasha की जो टाइम स्लॉट है उसमें हमें चेंजेस देखने को मिलेगा, क्योंकि अभी ये शो हमें देखने को मिलता है 8:45 से 9:30 तक, लेकिन जब यह बिल्कुल नया शो शुरू होगा तब हमें देखने को मिलेगा Udne Ki Aasha रात के 9 बजे से 9:30 बजे तक। इस शो में हमें मेन लीड्स के तौर पर देखने को मिल रही है कंवर ढिल्लों, जो इस शो में हमें सचिन के रोल में देखने को मिल रहा है। नेहा हर्षोरा साइली के रोल में देखने को मिल रही है। इस शो की कहानी मराठी बैकड्रॉप पर बेस्ड है, जो फैंस को भी कहानी बहुत ही ज्यादा पसंद आ रही है। तो क्या आप देखते हैं Udne Ki Aasha, आपको कहानी कैसी लगती है आप कमेंट्स में बताना मत भूलिएगा। और आपको क्या लगता है इस हफ्ते शो का टीआरपी क्या निकल कर आने वाली है? तो अगर वीडियो देखने में अच्छा लगा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। ऐसे नए अपडेट्स के लिए देखते रहिए Entertainment Ki Baat, जहां पर हम देते हैं एंटरटेनमेंट से जुड़ी हुई हर छोटी बड़ी खबरें सबसे पहले।